विडिकाम सत्स्रियकाल केम छोग केड़ो हाल आए रादे रादे आपकी अपनी चैनल ओम गोकलानी व्लोग्स में आपका स्वागत करती हूँ तो यहाँ से हम जैसे ही घर से निकले मेरा बाई गिरिश मुझे मिल गया था तो हम दोनों साथ चल दिये थे गूमने के लिए साल हो गए हैं 12 सालों में हम कभी इस मंदिर में नहीं गए तो चलिए आज एक न्यू जगा आपको एक्स्प्लोर करते हैं गाइस तो गाइस हम आए हैं हमारे कालावाट रोड पर स्थीत राजकोट में स्वामी नारायन जी के मंदिर तो आज मैं बताती हूँ कुछ स्वामी नारायन संप्रंदाई का इतिहास वैसे तो गाइस स्वामी नारायन संप्रंदाई इतिहास में बहुती पुराना है स्वामी नारायन या निलकंध वर्णी को स्वामी नारायन संप्रंदाई का जन्नक या संस्था पक्त माना जाता है स्वामी नारायन संप्रंदाई के प्रवर्तक सहजानंद जी का जन्म यूपी के गोंडा जिले में छपिया नाम के गाउं में हुआ है वर्तमान समय में इस गाओं को गाईस स्वामी नारायन छपिया के नाम से जाना चाता है और गाईस इंटरस्टिंग बात ये है कि स्वामी नारायन संपरंदाई वेद के उपर स्थापित किया गया है तो स्वामी नारायन संप्रंदाई से अब दो गाईस हमारे देश में लाखों की तादात में लोग जुड़ते जा रहे हैं सबसे पहले स्वामी सहजानन्द जी द्वारा गाईस छे मंदिरों का निर्मान करवाया गया था तो हमारे गुजरात में भी काफी सारे स्वामी नारायन जी के मंदिर बन गए है गाइस तो बस बताईए आपको सहजानन जी का मैंने कुछ इतिहास बताया आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर से बताए गाइस तो यह दिखें यहां से रोड का व्यू भी दिख रहा है तो गाइस यहां मंदिर में भी ओम के नकरे स्टार्टे तो अभी हम आए हैं स्वामी नारायन के मंदिर तो मंदिर बंद होने का टाइम हो गया अभी बच्चे हैं रात के सारे आठ किसी ओर दिन जल्दी आकर आपको एक्स्प्लोर कला रहेंगे तो फिलाला भी चलते हैं गर गर नहीं भूमेंगे अभी बहुत सारा तो यहां से हम दीरे दीरे अब सीडिया उतर रहे हैं और यहां पर मैंने दो से तीन शोर्ट्स भी क्रियेट किये थे मंदिर के आने वाले टाइम में आपको जरूर दिखा दूँगी वो तो आप देख सकते हो कितना भव्यव और आलिशान मंदिर है अगर आप हमारे गुजरात के आसपास से हो तो जरूर से इस मंदिर को विजिट करें यह मंदिर है कालावड रोड पर तो आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो जरूर से सभी को शेयर करें तो अगर आप चैनल पर न्यू हो तो सबस्क्राइब करो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में चैमातादी बाबाई गाईस